Hello everyone, welcome to my channel. आज हम waste चीज़ों से एक यूजफुल चीज़ बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले हम एक डब्बा लेंगे और एक ऑयल की कैन लेंगे। इनको हम ऊपर से काट लेंगे। इस तरह से हमने डिब्बे के ऊपर का हिस्सा काट दिया है और इस तरह से हमने इसको ले लिया है एक बराबर करके। दूसरे हम कैन को भी इसी तरह ऊपर से काट लेंगे और एक सिक्का लेकर उसको इस तरह से रख कर उस पर निशान लगा लेंगे और फिर उसी तरह से हम इनको काट लेंगे। इस तरह से हम डिब्बे और कैन को यूजफुल बनाएंगे और इनका हम planter बनाकर तैयार करेंगे और इसमें हम पेड़ भी लगाएंगे। इस तरह से लेकर हम अब पेंट लेंगे। पेंट आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने इस तरह का पेंट लिया है और इस पर पहले हम वाइट पेंट करेंगे। दोनों पर हम पहले वाइट पेंट कर लेंगे। इस तरह से हम ब्रश की हेल्प से पेंट करेंगे। पहले वाइट कर लेंगे और फिर जैसा आप चाहे वैसा पेंट इन पर कर सकते हैं। आप जैसा चाहे इसको बना सकते हैं और इनमें फ्लावर plant लगा सकते हैं, ग्रीन plant, कैसा भी plant आप लगाकर इनको आप घर के अंदर भी रख सकते हैं और बाहर भी रख सकते हैं। इस तरह से हम पूरे पर इस पर पेंट कर लेंगे। वाइट पेंट करके फिर हम इसको सूखने के लिए रखेंगे। अगले दिन हम इस पर दूसरा पेंट करेंगे क्योंकि ये पेंट देर में सूखता है। इस तरह से पूरे पर पेंट कर कर हम आपको दिखाते हैं। हमने इस पूरे पर पेंट कर लिया है। अब हम इसको सूखने के लिए रख देंगे। इस तरह से ये सूख गया है। अब हम इस पर नीचे की तरफ हमने ग्रीन पेंट किया है। बीच में एक लाइन हम वाइट की छोड़ेंगे और फिर हम इस पर ब्राउन कलर करेंगे। हम इस पर तीन कलर का यूज करेंगे, वाइट, ब्राउन और ग्रीन का। इस तरह से हम पूरे पर इस पर पेंट कर लेंगे। इस तरह से लाइन बना लेंगे और बीच में हम ब्लैक कलर से आउटलाइन देंगे। इस तरह से अच्छी तरह से आप कर लें।
पेंट आसानी से हो जाता है, इसीलिए आप किसी भी तरह से पेंट कर सकते हैं। इस पर लाइनें बनी हैं, इसीलिए हम इस पर लाइन से ही पेंट करेंगे। नीचे हमने ग्रीन किया है, फिर वाइट, फिर ब्राउन कलर कर लिया है। इस तरह से हम इसको पूरा कर लेंगे। एक एक पट्टी पर हम इस तरह से करते जाएंगे। इस कलर को पूरा सूखने दे, जब दूसरा कलर करें। इस तरह से हमने पूरे पर पेंट कर लिया है और इसको सुखा लिया है। ये बनकर तैयार हो गया है। इस तरह का ये planter बनकर तैयार है। हम इसमें मिट्टी डालकर plant लगाएंगे। अब हम oil can पर भी वाइट पेंट करेंगे। आप घर में पड़ी बेकार चीज़ से यूजफुल चीज़ बना सकते हैं। बाहर कूड़ा फेंकने से पहले आप ये देख लें कि कौन आपके काम आ सकता है, क्या आपके काम आएगा, क्या नहीं आएगा। इस तरह से हम इस पर चारों तरफ से पेंट करेंगे। अच्छी तरह से पेंट कर ले। एक बार थोड़ा कम होगा, दोबारा में अच्छा हो जाएगा। हमने इस पर पूरा सफ़ेद पेंट कर लिया है। अब हम इसे सूखने के लिए रख देंगे। एक दिन बाद हम इस पे दूसरा पेंट करेंगे। इस तरह से हम इनको बनाकर तैयार कर लेंगे। हम इसमें ब्राउन कलर करेंगे, कुछ वाइट रहेगा किनारा और बीच में हम ब्राउन कर लेंगे। इस तरह से अच्छी तरह से लाइन बनाते हुए आप कलर करें। अगर आपको मेरे planter पसंद आए, आप like करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें। और आप भी इन चीज़ों को बना कर देखें, ये बहुत ही यूजफुल होते हैं। इस तरह से हमने चारों तरफ इस पर ब्राउन कलर कर लिया है। नीचे वाइट है, ऊपर भी वाइट है और ऊपर की तरफ जो ये डिज़ाइन बना है इसमें हम ब्लू कलर करेंगे और बीच में वाइट करेंगे। चारों तरफ हमने इस पर कलर कर लिया। अब हम ऊपर की साइड में ब्राउन वो ब्लू कलर करेंगे। जहाँ कहीं रह जाए आप दोबारा से पेंट कर लें।
एक अच्छा planter बनकर तैयार हो जाएगा। इसमें मिट्टी डालकर plant को लगा दे। कोई भी plant इसमें लग सकता है और नीचे की तरफ आप इसमें छेद कर दें। इस तरह से हम नीचे वाइट करेंगे और ऊपर हम इसमें ब्लू कलर करेंगे। साइड में थोड़ा थोड़ा ब्लू करके फिर हम उसके नीचे वाइट रखेंगे। इस तरह से पूरे पर हम कर लेंगे। इस तरह से हम ब्लू कलर करेंगे, बीच में वाइट रह जाएगा। वाइट को हमें दोबारा करना होगा। बारीक ब्रश की हेल्प से इसको इस तरह से आप करें, सफाई से करें। अंदर की साइड हम कलर नहीं करेंगे क्योंकि अंदर मिट्टी भरी जाएगी। इस तरह से हम पूरे को कंप्लीट कर लेंगे। सभी पर हम धीरे धीरे करके पेंट करेंगे। planter एकदम बन बनकर बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा और यूजफुल भी होगा। आप इसमें plant लगा सकते हैं या plant का कोई भी चीज़ आप इसमें लगा लगाया रख सकते हैं, प्लास्टिक के बैग में या फिर किसी बोतल में। इस तरह से आप इसमें लगा सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी दें इसमें। अभी हम नीले कलर को करके इसके नीचे सफ़ेद कलर को अच्छे से कर लेंगे और एक डिजाइन बनकर तैयार हो जाएगा। चारों तरफ से करें और इसको सुखाकर ही पेंट करें। जब ये सूख जाए तब दूसरा पेंट आप कर सकते हैं। इस तरह से हमने नीला पेंट भी कर लिया है और वाइट पेंट भी कर लिया। ये कुछ इस तरह से देखने में लगेगा और इधर हम वाइट ही रखेंगे। पूरा पेंट हो, हो चुका है और ये सूख भी गया है। अब हम इस पर कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं या इसको ऐसे ही आप रखें, ऐसे भी ये सुंदर लग रहा है। सामने से इस तरह लगेगा, साइड से इस तरह लगेगा। अब हमने इस पर सर्किल के कुछ पीस लगा दिए हैं इस तरह से। हमारे पास रखे हुए थे, हमने उनको इसी पर लगा लिया है। आप पेंट भी कर सकते हैं और कोई फ्लावर भी इस पर बना सकते हैं। इस तरह से ये बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें मिट्टी भर लेंगे। मिट्टी भरकर हम इसमें plant को लगा देंगे। दोनों planter बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इनमें मिट्टी भरकर हमने plant लगा दिए हैं। ये देखने में कुछ इस तरह के लगेंगे। ये बहुत ही बनकर खूबसूरत लग रहे हैं। planter बनकर तैयार हो गए हैं।